प्रवचन को इंग्लिश में क्या कहते हैं या आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। प्रवचन को इंग्लिश में आप lecture, speech या Sermon कह सकते हैं। lecture की स्पेलिंग होती है L E C T U R E lecture. Speech की स्पेलिंग होती है S P E E C H speech. Sermon की स्पेलिंग होती है S E R M O N sermon. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि पंडित जी ने आज सभा में एक महत्वपूर्ण प्रवचन दिया, तो आप कह सकते हैं Pandit ji gave an important sermon in the meeting today. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसका प्रवचन सुनकर सभी लोगों को बड़ी प्रेरणा मिली, तो आप कह सकते हैं everyone got great inspiration after listening to his lecture. Everyone got great inspiration after listening to his lecture. अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।